नमस्कार, KV studio की ओर से मैं गौरव कुमार पाठक आप सबका पुनः एक बार स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। अभी हम हैं बेगुसराय के बीरपुर प्रखंड में। जी आप देख सकते हैं, राज्य सरकार के सात निश्चय के अंतर्गत स्थापित कुशल युवा कार्यक्रम बिहार कौशल विकास मिशन से संबद्ध निःशुल्क कंप्यूटर प्रशिक्षण केंद्र, जहां भाषा कौशल, कंप्यूटर का स्मार्ट उपयोग और करियर के लिए जो व्यवहार कौशल प्रशिक्षण होता है यहां दिया जाता है। प्रखंड कौशल विकास केंद्र वीरपुर, जी हाँ, हम अभी बात कर रहे हैं युवाओं को स्किल डेवलप करने के लिए सरकार ने जो सात निश्चय योजना के तहत जो कौशल विकास कार्यक्रम बनाया है, उसके तहत आज हम हैं बेगुसराय के बीरपुर प्रखंड में। तो आइए बीरपुर के कुशल युवा कार्यक्रम सेंटर पर यहाँ सेंटर कोऑर्डिनेटर से मिलते हैं और इनसे जानते हैं यहाँ की क्या विधि व्यवस्था है, सरकार की क्या योजनाएं हैं और यहाँ के बच्चे जो यहाँ पर प्रशिक्षण ले रहे हैं उनसे जानते हैं कि उनके करियर के लिए, उनके व्यक्तित्व विकास में सरकार का यह योजना कितना सफल हो रहा है। आइए जानते हैं। तो आप देख सकते हैं हम कुशल युवा कार्यक्रम का जो प्रशिक्षण केंद्र वीरपुर में है, हम वहाँ पर क्लासरूम में लैंग्वेज स्किल डेवलपमेंट के लिए जो क्लास हो रहा है, आइए यहाँ मिलते हैं जो यहाँ के ट्रेनर हैं, जो एज ए टीचर काम कर रहे हैं और कुशल युवा कार्यक्रम के तहत युवाओं को भाषा कौशल का जो ज्ञान दे रहे हैं, इनसे जानते हैं और इनके इनसे जानते हैं कि हमारे कौशल विकास कार्यक्रम सरकार, इनसे जानते हैं कि सरकार ने जो यह सात निश्चय योजना के तहत जो युवाओं को भाषाई कौशल का ज्ञान के लिए इस तरह का जो प्रशिक्षण का व्यवस्था किया है, इस पर इनकी क्या राय है, क्या प्रतिक्रिया है। क्या नाम है मैम आपका?
प्रियंका कुमारी।
प्रियंका जी, यहाँ आप कब से काम कर रही हैं?
ये ढाई साल से काम कर रहे हैं।
ढाई साल से काम कर रही हैं। आप यहाँ क्या करती हैं?
सी एल एस का एक क्लास लेते हैं।
तो ये कोई लैंग्वेज स्किल, तो ये बच्चे यहाँ कब से आप काम, कब से पढ़ रहे हैं?
ये तो लॉकडाउन से पहले का क्लास था, लॉकडाउन के वजह से बंद हो गया था, तो फिर ये दिसंबर से शुरू हुआ है क्लास।
अच्छा, किस तरह से आप इसको इनको ट्रेनिंग देते हैं?
ऑनलाइन क्लास होता है, तो जिसे इंग्लिश में लैंग्वेज स्किल में बताया जाता है इंग्लिश के बारे में, सो इम्प्रूव करने के लिए इंग्लिश को, और इसमें सॉफ्ट स्किल भी आता है जिसमें बताया जाता है जो हम अपने बड़ों से या छोटों से हमारा व्यवहार कैसा होगा, ये सारा चीज़ बताया जाता है।
कितने देर का, कितने दिनों का ये जो इनका कोर्स होता है?
तीन महीने का होता है।
तीन महीने का। तो तीन महीने में आपको लगता है कि ये बहुत हद तक अपना जो भाषाई कौशल का ज्ञान इनको हो जाता है?
नहीं, मतलब बहुत हद तक नहीं, लेकिन इतना ज़रूर हो जाता है जो कहीं भी अगर इंटरव्यू जाना है तो वहाँ कैसे जाना है, इंटरव्यू के लिए तैयार करना है, मतलब बेसिक इंग्लिश और बेसिक सॉफ्ट स्किल अच्छा हो जाता है इन लोगों का।
तो सरकार की जो योजना है कुशल युवा कार्यक्रम का जो सरकार ने योजना बनाया है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
ये बहुत ही अच्छा योजना है, सभी बच्चे को फ्री में इतना अच्छा सुविधा मिल रहा है, तो बहुत ही अच्छा योजना हो।
जो दर्शक, जो गार्जियन या जो भी यहाँ से सुन पा रहे हैं, उनसे आप एक ट्रेनर के रूप में क्या अपील करना चाहेंगी?
हम चाहेंगे जितने भी अगर जा, जानते हैं कि इस KYP कोर्स के बारे में तो वो अपने बच्चे को यहाँ भेजें और बहुत अच्छा फैकल्टी है यहाँ पे, बच्चे को फ्री में बहुत कुछ मिलता है तो आकर बच्चे यहाँ सीख सकते हैं, भेजना।
धन्यवाद आपका।
Thank you.
तो आइए कुछ बच्चों से मिलते हैं और जानते हैं कि सरकार की जो यो योजना है कुशल युवा कार्यक्रम के तहत जो स्किल डेवलपमेंट के लिए सरकार ने इस तरह की जो योजना बनाई है वह कितना कारगर सिद्ध हो रही है और यहाँ आकर उन्हें कैसा लग रहा है। क्या नाम है छोटी आपका?
हाजरा फ़ातमी।
हाजरा फातमी। कब से आप यहाँ आ रही हैं?
यहाँ दो महीने से आ रही है।
दो महीने से आ रही हैं। तो दो महीने में जब से आपने इस कार्यक्रम को अपनाया है, तो क्या चेंजिंग आया आपके लाइफ में या आपके पर्सनालिटी में?
यहाँ हमें मतलब कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज और बातचीत करने का तरीका इंग्लिश में अपने अंदर डेवलप करना, वही सब।
तो सरकार ने जो ये पहल की है, एक अच्छी योजना है ये।
ये एक अच्छी योजना है, इससे हमें सीखने का अवसर मिलता है, कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज।
और जो लोग आपको यहाँ से देख रहे हैं, जो माता पिता या जो गार्जियन होंगे या जो बच्चे होंगे, जो भी वही चाहते हैं कि हमें भी स्किल डेवलपमेंट करना है, तो उनसे क्या कहना चाहेंगे आप?
उन्हें भेजना चाहिए और अपने मतलब अंदर कंप्यूटर का जानकारी को डेवलप करना चाहिए कि कैसा होता है कंप्यूटर में, क्या कौन कौन से कोर्स होते हैं। बिहार सरकार द्वारा चलाया गया एक योजना है और ये दो तीन महीने तीन मंथ का कोर्स है। इसमें तीन कोर्स आते हैं, B S C I T, B S C L S, B S S. B S C I T में जैसे कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज पढ़ाया जाता है, word pad, note pad, power point, Excel. और B S C L S में इस सब्जेक्ट में हमें जैसे किसी से हम इंग्लिश का बेसिक इंग्लिश सिखाया जाता है, जैसे इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ना, सुनना। और B S C S S में इंग्लिश या अंग्रेजी बातचीत करने का तरीका और आत्म जागरूकता, समय प्रबंधन और अपने अंदर इंग्लिश डेवलप करना।
चलिए धन्यवाद आपका, बहुत सारी जानकारी आपने दी। क्या नाम है आपका
राजकुमार रंजन मेरा नाम है।
और कब से आप यहाँ आ रहे हैं?
आ तो रहे थे लॉकडाउन से पहले से एडमिशन हुआ, फिर लॉकडाउन लग गया, उसके बाद ये इधर दो महीने से आ रहे हैं।
अच्छा, ये एडमिशन की क्या प्रक्रिया है? जो बच्चे यहाँ आना चाहेंगे वो कैसे आएंगे?
वो टेंथ पास करेंगे पहले, उसके बाद यहाँ मतलब फ्री है, फिर निःशुल्क है ये कोर्स, तो आ सकते हैं।
तो उसके लिए तो यहाँ रजिस्ट्रेशन कराना होगा।
हाँ, रजिस्ट्रेशन कराना होगा।
तो उसकी प्रक्रिया मैं चाहूँगा जो दर्शक देख रहे हैं या जो युवा चाहते हैं कि वो भी यहाँ से जुड़े, तो उसकी प्रक्रिया के बारे में थोड़ा आप बताएं।
तो वो स्टूडेंट जो यहाँ पे आना चाहते हैं वो पहले अपना कुछ डॉक्यूमेंट लेके यहाँ आए, उसके बाद यहाँ से जाना पड़ता है कंकोल, वहाँ पे इसका मेन ब्रांच है डीआरसी, तो वहाँ जाना पड़ता है, वहाँ पे रजिस्ट्रेशन होता है।
डीआरसी। अच्छा ठीक है। अच्छा, आप यहाँ आ रहे हैं, आप कंप्यूटर सीख रहे हैं, भाषा स्किल सीख रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे सरकार की जो यह योजना है इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
सरकार को हमें thank you बोलना है, तो इसलिए इसमें भाषा के बारे में हमें कैसे दूसरों या बड़े के सामने कैसे बोलना है, ये सब मतलब यहाँ पे होता है, सिखाया जाता है।
और कंप्यूटर के बारे में?
कंप्यूटर बेसिक नॉलेज इसमें दिया जाता है, जैसे एक्सेल, पावर पॉइंट, ये
तो आपके आपके जीवन में या आपके पर्सनालिटी में क्या बदलाव आया यहाँ से जब आप सीख रहे हैं?
यहाँ से बहुत सारा बदलाव आया है। हमें लग रहा है कि इम्प्रूव हुए हैं हम कुछ तो कहीं भी कुछ भी कर सकते हैं हम खुद पे डिपेंड हो गए हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। छात्र हैं, क्या नाम है सर आपका?
विवेक कुमार।
विवेक कुमार। कब से आप यहाँ आ रहे हैं?
लॉकडाउन से पहले आ रहे थे, लॉकडाउन लग गया, उसके बाद सभी बच्चे को परेशानी हुआ, उसके बाद लॉकडाउन के बाद क्लास शुरू हुआ तो क्लास करने के लिए आए।
अच्छा, मन में सोचा कि जाते हैं कुशल युवा कार्यक्रम के तहत अपने आप को ट्रेंड करते हैं।
हाँ, ट्रेंड करते हैं, कुछ नया सीख के जाते हैं यहाँ से।
तो सरकार की जो योजना है सात निश्चय योजना के तहत जो इस सरकार का युवाओं को प्रशिक्षित करने का, उनके उन्हें भाषा कौशल का ज्ञान देने के लिए, उन्हें कंप्यूटर का ज्ञान देने के लिए सरकार ने जो योजना चलाया है, इसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
इसके लिए बहुत अच्छा सरकार को इस तरह की योजना निकालनी चाहिए जिससे गरीब बच्चे आगे बढ़ सके, क्योंकि पैसा के कारण गरीब बच्चे आगे नहीं बढ़ पाते हैं। इसलिए ये इस तरह की योजना निकालने के लिए सरकार को हमें धन्यवाद करना चाहिए।
तो आप जब ये सीख रहे हैं, यहाँ ट्रेनिंग ले रहे हैं, कंप्यूटर भी सीख रहे हैं, भाषा कौशल का भी ज्ञान सीख रहे हैं, तो आपके जीवन में, आपके व्यवहार में क्या बदलाव आया?
बहुत कुछ बदलाव है, जिससे हमें बेसिक नॉलेज के बारे में पहले नहीं जानकारी थी, यहाँ आने के बाद कुछ कुछ जानकारी हुआ, उससे हम कहीं दूसरी जगह जाके कुछ भी हम कर सकते, जैसे कोनो कंपनी में जाके कुछ नया कर सकते हैं, इंटरव्यू किस तरह से देना उसके बारे में जानकारी प्राप्त हो रहा है, उसके बारे में जानकारी प्राप्त दे दे, दे सकते हैं हम।
अच्छा लग रहा है ना आपको यहाँ आकर?
हाँ, अच्छा लग रहा है।
चलिए, धन्यवाद आपका। और छात्रा है, इनसे जानते हैं, क्या नाम है आपका?
प्रीति कुमारी।
प्रीति कुमारी, कहाँ से आ रही हैं आप?
भवानंदपुर।
भवानंदपुर से। कब से आ रही हैं?
यहाँ लॉकडाउन से पहले एडमिशन कराए, फिर लॉकडाउन के बाद यहाँ दो महीने से आ रहे हैं।
क्या क्या सीखा है अभी तक आपने?
यहाँ बेसिक कंप्यूटर के बारे में और language skill, English, basic English और सॉफ्ट स्किल, अपने अंदर आत्म जागरूकता डेवलप करना और इंटरव्यू कैसे देना, ये सब सीखे हैं।
तो अच्छा लग रहा होगा आपको यहाँ आकर?
हाँ, कम सीख के अच्छा लग रहा है। हम नया नया रोज़ कुछ नया सीखते हैं इसे।
सरकार ने जो यहाँ योजना बनाया लड़कियों को, लड़कों को, यानी हर युवाओं को ट्रेंड करने का, उन्हें स्किल डेवलपमेंट करने का, उन्हें भाषा का ज्ञान देने का, उन्हें कंप्यूटर के बेसिक ज्ञान देने का, तो इस पर सरकार को क्या कहना चाहेंगे आप, या जो लोग यहाँ सुन रहे हैं उनसे क्या कहना चाहिए इस योजना के बारे में?
सरकार को हम thank you बोलना चाहेंगे क्योंकि उसने युवाओं के लिए यहाँ ग्रामीण क्षेत्रों में कंप्यूटर का कंप्यूटर सिखाने का एक मौका दिया है। इसलिए हम सभी को कहना चाहेंगे वो इस मौके के सुनहरे मौके का लाभ उठाए और जितने भी गार्जियन वो अपने बच्चे को कंप्यूटर सीखने के लिए भेजें।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
कुमारी
सीमा कुमारी, कहाँ से आ रही हैं आप?
वीरपुर से।
वीरपुर से। कब से यहाँ सीख रही हैं?
लॉकडाउन से पहले क्लास चालू हुआ था, उसके बाद लॉकडाउन लग गया, उसके बाद बीस दिसंबर से यहाँ फिर से आने लगे।
सरकार ने जो इस तरह का सात निश्चय कार्यक्रम योजना के तहत जो ये कार्यक्रम रखा, युवाओं को कौशल बनाने का, युवाओं को कौशलता का ज्ञान देने का, उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के लिए, स्किल डेवलपमेंट के लिए कंप्यूटर का बेसिक ज्ञान, भाषा का बेसिक ज्ञान, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
इसके बारे में हम सरकार को thank you बोलना चाहेंगे क्योंकि सभी गरीब बच्चे को मतलब कंप्यूटर सीखना नहीं हो पाता है, इसलिए इसमें आके सब अपना सीख सकते हैं कंप्यूटर या बेसिक इंग्लिश यहाँ सब सिखाया जाता है और बोलचाल का कौशल और छोटा मोटा शब्दकोश भी सिखाया जाता है।
कि भाषा कौशल का जो ज्ञान यहाँ पर सरकार के द्वारा यानी लैंग्वेज स्किल की जो यहाँ व्यवस्था है कौशल युवा कार्यक्रम के तहत बच्चे इसका लाभ ले रहे हैं, बच्चियाँ इसकी लाभ ले रही हैं और कहीं ना कहीं भाषा कौशल का विकास कर अपने आत्मविश्वास को बढ़ा रही हैं और ये भाषा कौशल उनके साक्षात्कार में जहीं कहीं भी वो बाहर जाएंगे साक्षात्कार के लिए तो उन्हें काफ़ी लाभकारी होगा और वो अपने आप को बेहतर रूप से रख पाएंगे, अपनी बात को बेहतर रूप से दूसरों के सामने प्रभावकारी ढंग से कह पाएंगे। में भाषा कौशल का बहुत बड़ा महत्वपूर्ण स्थान है और सरकार ने इस ओर बहुत बड़ा ध्यान दिया है और इसीलिए कौशल युवा कार्यक्रम के तहत बच्चों को, युवाओं को भाषा कौशल का ज्ञान दिया जाता है। फिर देख सकते हैं अभी हम आ गए हैं कंप्यूटर कक्ष में, जहां पर सरकार द्वारा जो कौशल युवा कार्यक्रम के तहत युवाओं को कंप्यूटर का ज्ञान देने के लिए, चूंकि तकनीकी तकनीकी समय में युवाओं को तकनीकी रूप से दक्ष बनाने के लिए सरकार ने जो कंप्यूटर का नॉलेज सबको होना चाहिए आज के इस दौर में, तो उसी तहत यहाँ पर बच्चों को कंप्यूटर का बेसिक ज्ञान दिया जा रहा है। आप देख सकते हैं बच्चे कंप्यूटर के सामने बैठे हुए हैं, कंप्यूटर को चला रहे हैं और कंप्यूटर पर से जुड़ी हुई जो उनकी जानकारी है उसको उनको उपलब्ध हो रहा है और वो कंप्यूटर सीख रहे हैं। तो जो यहाँ पर एक्सपर्ट के रूप में इनसे मिलते हैं और जानते हैं। क्या नाम है आपका?
नादिया फ़रहत हाशमी।
नादिमा जी, कब से हैं आप यहाँ पर?
अढ़ाई साल से।
ढाई साल से। नादिमा जी, मैं ये जानना चाहूँगा कि इस कंप्यूटर कक्ष में बच्चों को किस तरह की कोर्सेज कराए जाते हैं और क्या प्रोसेस है और इससे उनको क्या लाभ मिलता है?
लाभ यही मिलता है कि इस कोर्स में करने के बाद दूसरा कोर्स भी कर सकते हैं या कुछ जॉब सेक्टर में भी जा सकते हैं।
तो यहाँ जो कोर्सेज होते हैं इसके बारे में थोड़ा बताएं।
इस कोर्स में तीन कोर्स हैं B S C I T, B S C L S, B S S C S. हम B S C I T पढ़ाते हैं। इसमें बहुत सारा फंडामेंटल स्किल है जो हम नॉलेज दे सकते हैं बच्चे को और इसमें वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट बताया जाता है और बहुत वेबसाइट बताया जाता है जिसके थ्रू वो जान पाते हैं कौन सा वेबसाइट किस तरह खोलना है। कोई फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, रेलवे टिकट बुक कर सकते हैं। और।
कुछ बच्चों से मिलते हैं और जानते हैं कि जो उन्हें कंप्यूटर का बेसिक ज्ञान दिया जा रहा है तो क्या बदलाव उनके पर्सनालिटी में, उनके ज्ञान में आया है। क्या नाम है आपका?
सुजीत कुमार।
सुजीत कुमार, कहाँ से हैं आप?
हम टाँड़ी पर से हैं।
कब से आप यहाँ आ रहे हैं?
आ रहे हैं दो महीना से मतलब आ रहे हैं। लॉकडाउन मतलब उससे पहले नाम लिखाए थे उसी साल दो हज़ार बीस में नाम लिखाए थे और लॉकडाउन की वजह से आ फिर से आ रहे हैं।
लॉकडाउन के बाद फिर से आ रहे हैं। अच्छा, लॉकडाउन के बाद जो भी इस तरह का प्रशिक्षण दिया जा रहा है आपको, या सरकार ने जो इस तरह का सात निश्चय योजना के तहत जो कौशल युवा कार्यक्रम रखा है, इसमें इस तरह का प्रशिक्षण आपको मिल रहा है, तो क्या कहना चाहेंगे सरकार को, कितना लाभ हो रहा है आपको?
Thanks कहाँ कहना चाहेंगे सरकार को। इससे हमको पहले मतलब अप्लीकेशन मतलब ऑनलाइन करना नहीं आता था, कि पैन कार्ड नहीं बनाना आता था, आधार कार्ड कैसे मतलब अपन देख सकते हैं और सुधार कर सकते हैं। इसमें मतलब KYP जब से ज्वाइन किए हैं ये सब मतलब हमको कौशल सिखाया गया है और आता है।
नहीं, कंप्यूटर को अब समझने लगे हैं, सीखने लगे हैं आप।
हाँ जी जी।
चलिए धन्यवाद आपका। इनसे जानते हैं, क्या नाम है आपका?
बिट्टू कुमार।
बिट्टू कुमार, कंप्यूटर का बेसिक ज्ञान आप यहाँ ले रहे हैं कौशल युवा कार्यक्रम के तहत, क्या क्या सीखा है आपने?
बेसिक ज्ञान मैंने सीखा है मतलब वर्ड पैड, नोट पैड और उसके बाद पावर पॉइंट, एक्सेल और कुछ मतलब वेबसाइट है I C I C R T, Aadhaar card, PAN card online करने के लिए।
सरकार ने जो यो, योज, सरकार ने इस तरह का जो कौशल युवा कार्यक्रम योजना चलाया है, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
इसके बारे में हम कह कहना चाहेंगे मतलब बहुत अच्छा है मतलब हम कुछ सीख सकते हैं इसमें और आगे के लिए जॉब भी मतलब मिल सकता है।
बहुत जो जो भी युवा आपको यहाँ से देख रहे हैं, सुन रहे हैं, या जो गार्जियन देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे?
उनको यही सीखना चाहिए कि मतलब हम भी सीख रहे हैं और अपने मतलब लड़का को मतलब फिर भेजना चाहिए KYP करने के लिए प्रशिक्षण केंद्र में, ताकि वो कुछ अच्छा कर पाए।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
परवरिश।
फरवरी बैच से ही हैं आप। अच्छा, आपसे मैं ये कहना जाना चाहूँगा, आपसे मैं ये जानना चाहूँगा कि जो यहाँ पर प्रशिक्षण दिया जा रहा है कौशल युवा कार्यक्रम के तहत, इससे आपके जीवन में क्या बदलाव आया, कितना कुछ बदला है?
इससे मेरे जीवन में बहुत बदलाव है। टाइपिंग करने नहीं आता था यहाँ पर जब से हमने आया टाइपिंग करना सीखे और टिकट बुकिंग करना, पैन कार्ड बनाना, ऑनलाइन का सारा सिस्टम करना यहीं से हमने सीखा है।
तो कंप्यूटर को आप समझने लगे हैं आप।
जी ये
सरकार ने जो ये योजना चलाई है, इस पर क्या कहना चाहेंगे सरकार को?
सरकार की योजना बहुत अच्छा है।
से मधु, आप यहाँ कंप्यूटर का बेसिक ज्ञान ले रही हैं कौशल युवा कार्यक्रम के तहत, कैसा लग रहा है आपको?
इसमें।
हमको ये अच्छा लग रहा है जान के कि गाँव में रहकर भी हम कंप्यूटर का नॉलेज प्राप्त कर रहे हैं।
तो जो बेटियां आपको यहाँ से देख रही हैं, हमारे समाज की जो अभिभावक देख रहे हैं, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे, उनके लिए कितना उपयोगी है सरकार की यह योजना?
सरकार की यह योजना बहुत ही अच्छी है। गाँव की घर की बेटियाँ शहर में जाके उतना नहीं पढ़ पाती है और गाँव में कंप्यूटर का नॉलेज बेसिक रहना बहुत ही अच्छा होता है।
तो सरकार ने जो चलाया है कार्यक्रम, बहुत अच्छा कार्यक्रम है ये।
हाँ बहुत अच्छा है हम लोगों का।
आपने आपने अभी तक यहाँ पर क्या क्या सीखा है?
हमने यहाँ पर वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट और और भी अन्य एप्लीकेशन बनाना सीखे हैं और मतलब जो होता है सब बनाना सीखे हैं।
जी धन्यवाद आपका। जो आप यहाँ पर ट्रेनिंग ले रही हैं कंप्यूटर का या कौशल युवा कार्यक्रम के तहत जो कार्यक्रम यहाँ चलाया जा रहा है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगी?
हम सरकार को ये कहना चाहेंगे कि आप मतलब उनके द्वारा जो ये कंप्यूटर कोर्स दिया जा रहा है वो बहुत ही अच्छा है और हम लोग के लिए बहुत ही लाभदायक है। और जो भी हम जैसे हम लोग गाँव में पढ़ते हैं तो गाँव में गाँव के बेस्ट स्टूडेंट बाहर में जाकर नहीं पढ़ पाते। जैसे हम लोग गरीब परिवार से आते हैं तो मतलब बाहर में जाकर हम लोग के उतना कैपेसिटी नहीं है कि हम बाहर जाकर पढ़ सकते हैं। तो गाँव में जो ये सारा सिस्टम उस्टम जो है, सरकार को बहुत बहुत मतलब धन्यवाद देना चाहेंगे कि मतलब कम मतलब कम खर्च में हम लोग अच्छा कोर्स कर रहे हैं।
अच्छा, ये बताइए कि यहाँ पर आपने क्या क्या सीखा है?
और यहाँ पे हम वर्ड वर्ड एक्सेल जैसे पावर पॉइंट होता है जैसे, और बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं, ये सब बहुत चीज़ सीखे हैं।
बहुत अच्छी योजना है सरकार की ये।
बहुत अच्छी योजना है और हम उनको अपनी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। कौशल युवा कार्यक्रम सेंटर बीरपुर के जो कोऑर्डिनेटर हैं, इनसे मिलते हैं और इस पूरी योजना के बारे में इनसे जानते हैं। सर, नाम क्या है आपका?
मेरा नाम नीतीश कुमार हुआ और मैं यहाँ पे सेंटर कोऑर्डिनेटर हूँ। सबसे पहले मैं KV स्टूडियो का धन्यवाद कहना चाहूँगा कि वो ये सरकार की जो जन कल्याणकारी योजना है इनको जन जन तक पहुँचाने का काम कर रही है। इनके लिए मैं खासकर रोशन सर और आपको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि आपने मुझे आ, इस योजना के बारे में बताने का मौका दिया है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका, और हमारी ओर से भी और हमारे KV स्टूडियो की ओर से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप युवाओं को प्रशिक्षित करते रहें, चूँकि सरकार की यह योजना बहुत ही जन कल्याणकारी है, लाभकारी है। मैं चाहूँगा कि जो दर्शक आप यहाँ से देख रहे हैं, जो पेरेंट्स आपको यहाँ से देख रहे हैं, इस पूरे कार्यक्रम के बारे में, कौशल युवा कार्यक्रम जो सात निश्चय योजना के तहत सरकार ने चलाया है, इसके बारे में पूरी विस्तृत जानकारी दें और कैसे वो इसमें रजिस्ट्रेशन कराएं, कैसे इसमें नामकरण हो, क्या लाभ उनको होगा, क्या बदलाव आएगा, इसके बारे में पूरी विस्तृत जानकारी हमारे दर्शकों से शेयर करें।
जी सर ज़रूर। ये बेसिकली बिहार सरकार के सात निश्चय के अंतर्गत एक योजना है जिसका नाम है आर्थिक हल युवाओं का युवाओं को बल। इसके अंतर्गत तीन तरह की योजना अभी चल रही है। उसमें से एक KYP है, एक SHA है और एक स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड है। तीनों ही योजना युवाओं के जन कल्याण के लिए बनाया गया है। बेसिकली KYP के का जो कॉन्सेप्ट है वो ये सोच के लाया गया है कि हमारे जो बिहार के युवा हैं इनके यहाँ इनके पास कौशल की कमी नहीं है। इनके पास एक थोड़ी सी कमी जो रह जाती है कि जो ग्रामीण परिवेश के आते हैं उनके पास कंप्यूटर नॉलेज जो आज के युग की डिमांड है, सबसे ज़्यादा आना चाहिए आदमी को, वो नहीं है। तो उसके लिए बिहार सरकार ने निःशुल्क कंप्यूटर प्रशिक्षण का व्यवस्था किया है। इसमें एडमिशन के लिए वैसे युवा जो जिनका एज 15 साल से ज़्यादा है, 15 साल से ज़्यादा जिनका एज है, और यदि वो जेंडर कैटेगरी से हैं तो 28 मैक्सिमम चाहिए, और यदि वो OBC हैं तो 30 और आ, बाकी के लिए 33 आ, एक एज लिमिटेशन दिया हुआ हुआ है। और जहाँ तक एजुकेशन एजुकेशन की बात है तो वो मिनिमम टेंथ पास होने चाहिए। तो वैसे बच्चे आ, अपने साथ आ, जो निम्नलिखित डॉक्यूमेंट है, हम डॉक्यूमेंट आपको बताते हैं। एक आधार कार्ड ले लेंगे वो अपना, एक आवासीय प्रमाण पत्र उनके पास होना चाहिए, टेंथ या ट्वेल्व दोनों का मार्कशीट उनके पास होना चाहिए। यदि कोई टेंथ किए हुए हैं तो टेंथ का चाहिए, यदि ट्वेल्व का है तो ट्वेल्व का ट्वेल्व का लेंगे वो। और एक बैंक पासबुक बैंक पासबुक चाहिए होता है। ये सब लेके वो अपने नज़दीकी सेंटर पे पहुंचेंगे।
और वहाँ पे उनका रजिस्ट्रेशन कर दिया जाएगा। रजिस्ट्रेशन के बाद वो जिला निबंधन कार्यालय है कंकौल में, अपने हर एक जिला के मुख्यालय में एक कार्यालय रखा गया है जिसका नाम है जिला निबंधन कार्यालय। वहाँ पे वो जाएंगे, वहाँ से वो रजिस्ट्रेशन करवाएंगे और वो रिसीविंग लेके जो भी सेंटर पे वो एडमिशन लेना चाहते हैं, जो भी कुशल युवा कार्यक्रम सेंटर है, वहाँ पे वो जाके एडमिशन ले सकते हैं। एडमिशन के वक्त उनका एक हज़ार रुपया लगता है जो सिक्योरिटी डिपॉजिट के लिए होता है। वो इसलिए रहता है कि यदि वो बच्चे आ, कोर्स को कंप्लीट नहीं कर पाते हैं तो वो पैसा सरकार उनको रिफंड नहीं करती। नहीं तो जितने भी बच्चे हैं यदि उन्होंने कोर्स अपना टाइम पे कंप्लीट कर लिया है और वो परीक्षा में पास हो गए हैं तो वो पैसा उनको रिफंड हो जाता है। और यहाँ पे जो पढ़ाया जाता है वो बेसिकली तीन तरह के कोर्स पढ़ाए जाते हैं। फर्स्ट है B S C I T, Bihar state certificate in information technology. Second है B S C L S, Bihar state certificate in language skill, और B S C S S, Bihar state certificate in soft skill. जिसको यदि हम लोग हिंदी में कहें तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आ, उनको बताया जाता है कि बेसिक आपको कंप्यूटर नॉलेज, बेसिक कंप्यूटर में जो बेसिक ऑफिस एप्लीकेशंस हैं, जैसे वर्ड हो गया, एक्सेल हो गया, पावर पॉइंट हो गया, आउटलुक हो गया, इसके बारे में जानकारी दिया जाता है। इसके अलावे और भी बहुत सारे ऐसे डिजिटल, आज डिजिटल युग में ज़रूरत है आदमी को, जैसे आप अपना मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, आप अपना रेलवे टिकट कैसे बुक कर सकते हैं, आप आधार कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, अब आवासीय आ ये सभी आप ऑनलाइन कर सकते हो, तो वो सभी चीज़ यहाँ पे बताया जाता है। इसके अलावे जो आपका सेकेंड सब्जेक्ट है सी एल एस, वहाँ पे आपको लैंग्वेज फॉर्म करने के लिए बताया जाता है। लैंग्वेज मीन्स सिर्फ हिंदी नहीं, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज को कैसे हम फॉर्म करते हैं, कैसे बनाते हैं, ये बताया जाता है। और सॉफ्ट स्किल, सॉफ्ट स्किल में आपको व्यवहार कौशल बनाया बताया जाता है कि यदि जो युवा हैं वो आज के आ, कुछ दिन के बाद जब वो इंटरव्यू के तलाश में जाएंगे तो वो कैसे अपने आप को प्रेजेंट कर पाएंगे। बहुत बार क्या होता है कि आपके पास नॉलेज है लेकिन आप अपने उसको आप सामने वाले को प्रेजेंट नहीं कर पाते, तो वो चीज़ यहाँ पे बताया जाता है। और मेरे ख्याल से बहुत ही कल्याणकारी योजना है। क्षेत्र के बहुत ऐसे युवा हैं जिनके परिवार का मासिक आय इतना नहीं है कि वो अपने बच्चे को कहीं पढ़ने के लिए कंप्यूटर प्रशिक्षण देने के लिए भेज सके, तो उनके लिए सरकार ने बहुत ही अच्छा योजना लाया है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। सर अभी ट्वेल्थ का एग्जाम खत्म हो गया है और टेंथ का एग्जाम भी हो रहा है और टेंथ के एग्जाम के बाद बच्चे कहीं ना कहीं घर में बैठ जाएंगे कुछ दिनों के लिए जब तक उनका रिजल्ट नहीं आता, तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण समय होता है। तो जो बच्चे यहाँ से देख रहे हैं, खास करके जो युवा आपको यहाँ से देख रहे हैं या उनके पेरेंट्स जो आपको यहाँ सुन रहे हैं, उनसे आप एक एक एक्सपर्ट के रूप में, एक सेंटर कोऑर्डिनेटर के रूप में क्या अपील करना चाहेंगे?
वैसे युवा जिन्होंने अभी ट्वेल्व का एग्ज़ाम दिया है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, या फिर जो टेंथ का एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो अभी जब तक रिजल्ट नहीं आता है, दो दो महीने लगेंगे, तीन महीने लगेंगे, उनके पास अभी सुनहरा मौका है। अभी KYP अब ओपन हो गया है, एडमिशन प्रक्रिया हम लोग इंतजार कर रहे हैं कब तक होगा। अभी एडमिशन प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है, क्योंकि लॉकडाउन से पहले बहुत बच्चे थे जिनका एडमिशन अभी ऑलरेडी पहले से किया हुआ था, उन लोग का प्रशिक्षण अभी चल रहा है। तो वैसे युवा जो करना चाहते हैं तो उनको मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने नज़दीकी सेंटर से संपर्क कीजिए और ज्यों ही बैच अलॉट होना शुरू हो जाए, एडमिशन प्रक्रिया शुरू हो जाए, वो जल्द से जल्द अपना एडमिशन करवा लें। क्योंकि जो चीज़ आपको यहाँ पे मिलेगा, आप भविष्य में कुछ भी कीजिएगा, चाहे आप जनरल कंपटीशन की तैयारी करते हो, चाहे आप इंजीनियरिंग करने के लिए जाओगे, तो वहाँ पे आपको बेसिक कंप्यूटर का रिक्वायरमेंट पड़ेगा ही। और यदि आपके पास बेसिक नॉलेज पहले से होगा तो कहीं ना कहीं ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगा कि आप कहीं भी जाओगे तो जो बेसिक नॉलेज आपके पास है तो उसके बाद आप अपने ज्ञान को जितना चाहो उतना आगे आप बढ़ा सकते हो। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जितना जल्दी हो सके आप नज़दीकी सेंटर संपर्क कीजिए और एडमिशन लीजिए KYP में।
सर, मैं ये जानना चाहूँगा, यहाँ जो प्रशिक्षण होता है तो उसको कितने सत्र में बांटा गया है, जो शिफ्ट कहते हैं उसको?
हाँ, यस, बेसिकली यहाँ पे जो प्रशिक्षण होता है वो चार घंटे का होता है। हर एक बैच के लिए चार घंटे होते हैं और लगभग छः बैच चलते हैं। वन ट्वेंटी का इंटेक होता है हम लोग का, और सुबह छः बजे से फर्स्ट बैच स्टार्ट हो जाता है, छः, सात, दस, ग्यारह और दो, तीन। तो इस तरह के छः बैच पूरे दिन में आ, चलते हैं। तो स्टूडेंट का जिस जिस भी बैच में मन हो, यदि रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग वो बैच चूज कर सकते हैं अपना।
एक बैच में मैक्सिमम कितने स्टूडेंट हो सकते हैं?
बीस, ये प्रत्येक बैच में बीस प्रशिक्षण प्रशिक्षणार्थी जो होते हैं वही रह सकते हैं, बीस अंदर ही।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपने कौशल युवा कार्यक्रम के तहत जो जानकारी आपने हमारे सामने उपलब्ध कराई, ये जानकारी दर्शकों तक पहुंचेगी और दर्शक से लाभ लेंगे। मैं पुनः अपने स्टूडियो की ओर से आपका बहुत बहुत thanks करता हूं कि आपने इस संबंधित आपने इससे संबंध बहुत सारी जानकारी हमें उपलब्ध कराई। बहुत बहुत आभार आपका।
Thank you, thank you very much K V studio and Roshan sir, thank you.
तो अभी आपने कौशल युवा कार्यक्रम बीरपुर के कोऑर्डिनेटर के विचार सुने, उन्होंने बहुत विस्तृत जानकारी दी इस कौशल युवा कार्यक्रम के बारे में। मैं भी बता दूं कि सरकार ने सात निश्चय योजना के तहत जो यह जन कल्याणकारी युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने की जो योजना चलाई है, यह बहुत ही बेहतरीन पहल है। मैं अपील करता हूं आप तमाम सुनने वालों से, तमाम अभिभावकों और युवाओं से कि आप इस योजना का लाभ उठाएं। यह योजना बिल्कुल ही निःशुल्क है और इस योजना के तहत युवाओं को कुशल बनाया जाता है, उनका स्किल डेवलपमेंट किया जाता है। इसके लिए उन्हें कंप्यूटर का बेसिक ज्ञान दिया जाता है, साथ ही साथ भाषा कौशल का भी विकास किया जाता है, जो कि उनके करियर के साथ साथ उनके व्यवहारिक जीवन में भी बहुत उपयोगी है। मैं पुनः आपसे अपील करता हूं, आप तमाम युवाओं और अभिभावकों से कि सरकार ने जो यह सात निश्चय योजना के तहत कुशल युवा कार्यक्रम का जो प्लान किया है, यह बहुत ही कारगर और बहुत ही लाभकारी है।
आप इस योजना का लाभ उठाएं और अविलंब इस प्रशिक्षण को अपने इस प्रशिक्षण से जुड़कर आप अपने आप को आत्मनिर्भर बनाएं। कैमरामैन दीपक के साथ मैं गौरव कुमार पाठक, KV studio, बेगुसराय।